हेलो फ्रेंज आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे घर में हर्बल हैर ओइल किस थरह से बनाया जाए जो हमारे हैस के लिए बहुत ही जादा हेल्दी होने वाला है हमारे हैर लॉस को कंट्रोल करेगा और उसके बाद हैर ग्रोथ को इनहेंस करेगा पहरे मैंने इसमें लिया है coconut oil, coconut oil बहुत अच्छा होता है हमारे हैस के लिए dandruff से fight करता है हैस को moisturize करता है और हैस में shine add करता है उसके बाद मैंने लिया है mustard oil mustard oil protein में और omega 3 fatty acids में बहुत जादा अच्छा होता है, बहुत rich होता है जो की हमारे hair growth को बहुत जादा enhance करता है उसके बाद मैंने लिया है kalonji, kalonji hair loss को treat करती है methi methi protein में बहुत high होती है, बहुत rich होती है next जो मैंने लिया है वो है onion, onion क्या करता है? onion हमारे hair इसको extra sulfur प्रवाइड करता है, जो की हमारे hair इसको बहुत जादा strong और thick बनाता है next हमारा है hibiscus, hibiscus वाइटामिन C में बहुत अच्छा होता है, बहुत rich होता है और ये flower जो होता है, वो flower blood circulation को increase करता है और जिससे क्या है, hair growth हमारी बढ़ती है curry leaves curry leaves, beta carotene में rich होता है और दुसरा, protein में rich होता है, बहुत अच्छा सोर्स है, बीटा carotene और protein का जो की आपका hair loss को reduce करता है और hair growth को increase करता है इसके बाद हम लोग बात करते हैं, हम किस तरीके से अपना hair oil बन करें करता है है इसको अच्छे से पकाने के बाद आप इसको ओवर नाइट के लिए सोक करने के लिए रखढ़ दें कुब अच्छे से पकाहलें वहाथ अच्छे से रात भर इसे सोक करें और वरी नेक्स डे़ आप मॉनिंग में जब उठें आप इस ऐल को किसी स्ट्रे इन से चान के अच्छे से चानके आप इसे कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं आप आल्मोस्ट इस ओइल को आप वन मंद के राउंड इसे यूज कर सकते हैं बहुत हेल्दी हो गई बहुत आपकी जितने भी हैस के जो प्रॉब्लम है कुछ इशूज है आपके बार्डनेस बढ़ रही है गंजापन अगर आ रहा है बहुत जादा लॉस हो रहे है उसमे आपको बहुत जादा फाइदा देगा और आपके हैर उनको बहुत अच्छा करेगा न Kangण करेगा शाइन देगा ये विर मेरे कुद हैर सिपी है अगर आपको मेरे यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस करना बिलकुल भी मत भूलिएगा So have a great day, stay healthy, stay fit, bye bye